तो गाइज अगर आप भी अपने ब्रांड, बिजनेस या फिर यूट्यूब के लिए प्रोफेशनल Logo बनाना चाहते हैं तो घबराने की कोई बात नहीं, ये Video है ना, इसमें मैं आपको बहुत ही आसानी से Logo बनाना सिखाऊंगा। बट इससे पहले गाइज एक गुड न्यूज है, अब मैं गिव अवे की जगह आपके चैनल को प्रमोट करने वाला हूं और ये प्रमोशन रोज होगा, यानी हर एक वीडियोज में प्रमोट मैं करूंगा। और अपने चैनल को प्रमोट कराने का जो प्रोसेस है वो सेम है, सिर्फ आपको Video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है और Video से रिगार्डिंग एक प्यारा सा कमेंट करना है। सो गाइस चलिए जानते हैं आज के इस Logo को बनाना कैसे है। सो, इस Logo को बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पे Pixellab App application को ओपन करना है। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना, वहां पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। सो ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ न्यू टेक्स्ट वाले बॉक्स पे डबल टैप करना है और यहाँ से जिस भी नेम से आप Logo बनाना चाहते हैं उसका स्टार्टिंग का लेटर ले लेना है। जैसे कि आज मैं एस्ट्रो टॉक नेम से Logo बनाया हूँ तो मैं यहाँ ए ले लेता हूँ। Then आपको यहाँ डन पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। अब गाइस यहाँ पे आप अपने चैनल का इनिशियल लेटर यूज करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से इस टेक्स्ट को बड़ा कर लेना है। Then guys यहाँ पे हमें इसके फॉन्ट को चेंज करना है। सो इसके लिए आपको यहाँ ए वाले सेक्शन में आना है, स्क्रॉल करके नीचे आना है, यहाँ पे आपको ए बी फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके सिंपली आपको यहाँ माई फॉन्ट के सेक्शन में आना है और यहाँ जो आज हमने फॉन्ट यूज किया है इसका नाम है मॉडर्न वॉरफेयर। तो ये फॉन्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करके आप पिक्सल लैब में ऐड कर लेना। और यहाँ से फिर मैं इस फॉन्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ओके पे क्लिक कर देना है। इनकेस अगर आपको पिक्सल लैब में फॉन्ट को ऐड करने में कोई दिक्कत आए तो इस पर भी मैं Video बनाया हूँ कि कैसे पिक्सल लैब एप्लीकेशन के अंदर मतलब फॉन्ट को ऐड करते हैं, वो Video देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। यहाँ पे अब हम क्या करने वाले हैं, इसके कलर को चेंज करेंगे। सो इसके लिए सिंपली आपको इसी ए वाले सेक्शन में स्क्रॉल करके ऊपर आना है, सॉरी, और यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके यहाँ से आपको ग्रेडियंट वाले सेक्शन में आना है और यहाँ से हम मल्टीपल कलर को मिक्स करके कलर एक जनरेट करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे ऑलरेडी कुछ कलर बना रखा हूँ, लेकिन इस तरीके का कलर आपको कैसे बनाना है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप आगे स्क्रॉल करेंगे तो कुछ इस तरीके का ब्लैक एंड व्हाइट का शेड मिलेगा, इसको आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दो एंड मिल जाएंगे आपको और दोनों एंड पे आप दो अलग अलग कलर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे पहले वाले एंड को मैं सेलेक्ट करता हूं यहाँ पे और यहाँ आपको कलर पे टैप करके यहाँ से जो भी कलर आपको चाहिए वो ले सकते हैं। जैसे कि मैं आज यहाँ पे सैफरॉन लिया हूँ, केसरिया कलर, तो यहाँ पे मैं इस तरीके से केसरिया ऑरेंज टाइप का कर लेता हूँ। Then आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। ऐसे ही आपको दूसरे एंड को सेलेक्ट करना है, then आपको यहाँ कलर पे क्लिक करके अब यहाँ से दूसरा कोई कलर ऐड करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। तो दूसरे एंड पे मैंने डार्क ऑरेंज जो है ऐड किया है, तो यहाँ पे मैं डार्क साइड पे कर लेता हूँ इस तरीके से, then okay पे क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरीके से हमारा दो कलर का मिक्सचर ग्रेडियंट कलर बन जाएगा। Then आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। अब गाइस यहाँ पे हमें एक design elements ऐड करना है। सो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी में आ जाना है और यहाँ से जो design elements हम ऐड करने वाले हैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना।
फिर आपको अपनी गैलरी से उस एलिमेंट को सेलेक्ट करना है। Then आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। सो, इस design elements को ऐड करने के बाद सिंपली आपको इसे बड़ा करना है कुछ इस तरीके से और यहाँ ए के ऊपर प्लेस कर देना है। यहाँ पे आप जिस भी लेटर से चाहें Logo बना सकते हैं। जैसे कि जिस तरीके से मैं ये design elements एक लेटर के ऊपर प्लेस कर रहा हूँ तो आप अपने लेटर के अकॉर्डिंग देख लेना। जैसे कि अगर आपका एस है, टी है, वी है, कुछ भी है तो उसको आपको एडजस्ट कर लेना है इस design elements के साथ जहां भी अच्छा लग रहा है प्लेस करने के बाद। इसके बाद गाइस जो हमने एलिमेंट ऐड किया है इसके कलर को चेंज करना है। सो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ हेक्सागोनल सेक्शन में आना है, स्क्रॉल करके यहाँ से नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको टैप करना है और सिंपली आपको इसे इनेबल कर देना है। इनेबल करेंगे तो बाय डिफॉल्ट ये रेड कलर में आ जाएगा। तो आपको फिर से यहाँ ग्रेडियंट वाले सेक्शन में आना है और इस बार फिर से हम कलर बनाएंगे। तो यहाँ हम कोई कलर सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि पहले जो हमने बनाया था इस कलर को सेलेक्ट करके यहाँ आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हम दो अलग अलग कलर को मिक्स करेंगे, जैसे यहाँ इस बार हम ब्लू इस्तेमाल करेंगे। सो इसके लिए सबसे पहले हम इस वाले एंड पे टैप करके यहाँ पे आपको क्लिक करना है कलर वाले सेक्शन पे और इधर ब्लू के तरफ आपको ड्रैग करके लाना है इस पॉइंट को और ओके पे क्लिक कर देना है। ऐसे ही आपको यहाँ दूसरे साइड पे टैप करके यहाँ कलर पे क्लिक करना है और इस बार हम थोड़ा डार्क साइड की तरफ चले आएंगे और then आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। तो फिर आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का शेडिंग मिल जाएगा। Then आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। तो इतना करने के बाद सिंपली आपको यहाँ राइट पे क्लिक करना है। अब गए जो हमने एलिमेंट ऐड किया है इसके अंदर स्ट्रोक जनरेट करना है। सो इसी हेक्सागोनल सेक्शन में आपको स्ट्रोक का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके सिंपली आपको इसे इनेबल कर देना है। इनेबल करेंगे तो यहाँ व्हाइट स्ट्रोक आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, इस स्ट्रोक विड्थ को फाइव कर लेना है। Then आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस जो हमने दोनों एलिमेंट ऐड किए हैं इनको आपस में मर्ज करना है। तो इसके लिए सिंपली आपको लेयर पे टैप करके इस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से इन दोनों बॉक्सेस को चेक मार्क करके इस वाले आइकन पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना है। वेल, इतना करने के बाद अब जो हमने व्हाइट स्ट्रोक ऐड किया इसको रिमूव करना है। सो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ इसी हेक्सागोनल सेक्शन में इरेज वाले कलर पे क्लिक करके और यहाँ पे इसे इनेबल कर देना है। इनेबल करने के साथ ही यहाँ से वो कलर रिमूव हो जाएगा। सो यहाँ से अच्छे तरीके से व्हाइट कलर को रिमूव करने के लिए टॉलरेंस को आपको बढ़ा लेना है। Then आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। वेल, यहाँ पे जो हमारा design elements है वो बन चुका है। अब हमें क्या करना है, इसके नीचे जो भी आपका फुल नेम है चैनल या ब्रांड का वो ऐड करना है। तो यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके टेक्स्ट पे आ जाना है और यहाँ न्यू टेक्स्ट पे डबल टैप करके जो भी आपका नेम है फुल नेम वो आपको ऐड कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ से एस्ट्रो टॉक ऐड कर लेता हूँ। Then आपको यहाँ डन पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना है। अब गए जो आपने टेक्स्ट ऐड किया इसको बड़ा करके हमें इसके फॉन्ट को चेंज करना है। सो फॉन्ट को चेंज करने का प्रोसेस सेम है, ए वाले सेक्शन में आना है, स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ ए बी फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके सिंपली आपको यहाँ माई फॉन्ट के सेक्शन में आ जाना है और जो हमने पहली बार फॉन्ट सेलेक्ट किया था मॉडर्न वारफेयर, इसी को आपको सेलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर देना है। सो फॉन्ट चेंज करने के बाद इसे हम छोटा कर लेंगे थोड़ा सा और इसके भी कलर को हम चेंज करेंगे। सो कलर को चेंज करने के लिए आपको इस ए वाले सेक्शन में रहना है, क्योंकि जब भी हम टेक्स्ट के ऊपर काम करेंगे तो ए वाले सेक्शन के अंदर करेंगे और किसी भी design elements के अंदर काम करेंगे तो वो हम इस हेक्सागोनल सेक्शन में करेंगे। तो यहाँ टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो हम ए वाले सेक्शन में ही रहेंगे। Then आपको यहाँ ऊपर आ जाना है, कलर वाले पे टैप कर देना है और ग्रेडियंट में आ जाना है। तो यहाँ से हमें अपने नेम का कलर ऑरेंज ही कर लेना है, ये ए के साथ मैच करेगा। Then आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप चाहें तो आप अपने ब्रांड बिजनेस या चैनल नेम का कोई दूसरा टेक्स्ट है वो ऐड कर सकते हैं, जैसे स्लोगन या टैगलाइन वगैरह। सो इसके लिए सिंपली आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके फिर से आपको यहाँ टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ इस पर डबल टैप करके जो भी आपका सेकेंडरी टेक्स्ट है वो ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे ऑफिशियल ऐड किया था तो यहाँ पे ऑफिशियल ऐड कर लेता हूँ। डन पे क्लिक करके ओके पे क्लिक करना है और जो आपने टेक्स्ट ऐड किया है इसको बड़ा कर लेना है। इसके बाद हम इसके फॉन्ट को चेंज करेंगे। सो ए वाले सेक्शन में ही आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, ए बी फॉन्ट पे क्लिक करना है और इस बार हम कोई दूसरा फॉन्ट यूज़ नहीं करेंगे, वो आपको पिक्सल लैब में ही मिल जाएगा। नीचे आपको यहाँ पे एक अरेबिक फॉन्ट मिलेगा, इसको आपको सेलेक्ट करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। फॉन्ट चेंज करने के बाद हम जो टेक्स्ट ऐड किए हैं इसके अंदर स्पेस क्रिएट करेंगे इनके कैरेक्टर्स के बीच में। तो यहाँ ए वाले सेक्शन में आपको स्पेसिंग का ऑप्शन मिलता है, इस पर टैप करके आपको यहाँ से स्पेसिंग को इंक्रीज कर लेनी है। Then आपको यहाँ राइट पे क्लिक करना है और यहाँ से इसे छोटा करके कुछ इस तरीके से और इसके नीचे प्लेस कर देना है। इसके बाद गाइस जितने भी यहाँ पे एलिमेंट्स हैं उन्हें हमें आपस में मर्ज कर लेना है। इसके लिए सिंपली आपको यहाँ लेयर पे क्लिक करके इस वाले आइकन पे क्लिक करना है और सेम प्रोसेस है, यहाँ से चेक मार्क कर लेना है जितने भी बॉक्सेस हैं। फिर आपको इस वाले आइकन पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना है। वेल, आपस में मर्ज करने के बाद जो हमने यहाँ पे टेक्स्ट बनाया है, जो डिजाइन बनाया है, इसके अंदर थ्री डी इफेक्ट ऐड करेंगे। तो इसके लिए सिंपली आपको इस हेक्सागोनल सेक्शन में आना है, स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे थ्री डी शेप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके सिंपली आपको इसे इनेबल कर देना है। अब इनेबल करेंगे तो ये पर्सपेक्टिव मोड में ओपन होगा, तो आपको यहाँ से ऑब्लिक वाले मोड को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से डेप्थ को वन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ राइट पे क्लिक करके जो हमने यहाँ पे डिजाइन बनाया है इसके Background को चेंज करना है। सो, यहाँ पे अगर हम डार्क Background यूज करेंगे तो हमारा Logo बहुत ही बेहतर दिखेगा। सो डार्क Background यहाँ पे चेंज करने के लिए सिंपली आपको यहाँ कोने वाले आइकन पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी में आ जाना है और अपने डिवाइस की गैलरी से जो मैं Background दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में वहाँ से डाउनलोड कर लेना और यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। वेल, इस ब्लू वाले Background को सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। अब गाइज यहाँ पे हमने जो Logo बनाया है इसके पीछे शैडो डालना है। सो इसके लिए सिंपली आपको इस हेक्सागोनल सेक्शन में आना है और यहाँ पे शैडो पे टैप करके इसे इनेबल कर देना है और यहाँ से शैडो का एंगल हम क्रिएट करेंगे, जैसे ऑफसेट एक्स ऑफसेट वाई, तो यहाँ से हम इनको फोर कर लेंगे, वाई को भी हम फोर कर लेंगे। Then आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। सो गाइज Logo बन जाने के बाद Logo को सेव करने के लिए सिंपली आपको इस वाले आइकन पे क्लिक करना है, सेव एज इमेज पे क्लिक करना है, डायमेंशन में कस्टम मिलेगा, इस पे टैप करके आपको अल्ट्रा सेलेक्ट करना है। Then आपको यहाँ सेव टू गैलरी पे क्लिक करके सेव कर लेना है। सो गाइज होप कि अब आप भी अपने यूट्यूब ब्रांड बिजनेस जिसके लिए भी आप Logo बनाना चाहते हैं बनाना सीख गए हैं। अगर अभी भी आपको Logo बनाने में दिक्कत आ रही है तो आप मुझसे प्रोफेशनली डिजाइन करा सकते हैं। मेरा पूरा डिटेल और जो मेरे चार्जेज हैं, थोड़ा बहुत मैं चार्जेस लेता हूँ, वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हम ना केवल Logo डिजाइन करते हैं बल्कि intro, outro, banner, subscribe bell animation, even हमारा यूट्यूब का कोर्स है। किसी को अगर नया यूट्यूब चैनल या फिर फेसबुक पेज या इंस्टा पेज बनाना है तो वो सारे काम हम करते हैं। सो चलिए मिलता हूँ अपनी अगली Video में, तब तक के लिए take care and bye bye.